Hi friends, welcome to my another video. मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो आप पूरा देखें और मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छा लगेगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या एक LOCOMOTIVE में PROPELLER SHAFT ARRANGEMENT हो सकता है अपने WHEELSETS को घुमाने के लिए। PROPELLER SHAFTS हमें ज़्यादातर ट्रक्स में देखने को मिल जाते हैं जब हम किसी ट्रक के रियर एक्सेल की तरफ नज़र डालते हैं। हालांकि इसका इस्तेमाल जो है वो मेजोरिटी गाड़ियों में किया जाता है, चाहे वो कार हो, बस हो या ट्रक हो, लेकिन ट्रक्स में ये हमें आसानी से इसलिए देखने को मिल जाते हैं क्योंकि ट्रक का जो नीचे वाला पोर्शन है वो खुला होता है, अनकवर्ड होता है। किसी गाड़ी में इंजन या उसके साथ लगे हुए गियर बॉक्स या टॉर्क कन्वर्टर, जो कि उस गाड़ी का पावर ट्रांसमिशन सिस्टम है, वहां से पावर और टॉर्क को एक्सेल शाफ्ट तक भेजने के लिए PROPELLER SHAFT का इस्तेमाल किया जाता है। जब PROPELLER SHAFT घूमता है तो एक्सेल शाफ्ट घूमने लगता है और देन एक्सेल शाफ्ट के साथ लगा हुआ व्हील घूमने लगता है। लेकिन हाँ, एक LOCOMOTIVE में भी PROPELLER SHAFT का इस्तेमाल किया जा सकता है उसके WHEELSETS को घुमाने के लिए, और ऐसा ARRANGEMENT मैंने खुद अपनी आंखों से एक विदेशी LOCOMOTIVE में देखा है। ये LOCOMOTIVE एक बीबी DieselHydraulicLocoMotive है और इस LOCOMOTIVE का इस्तेमाल शंटिंग पर्पस के लिए किया जाता है। ये उस DieselHydraulicLocoMotive का बॉगीज है। इसके बाद मैंने यही बॉगीज का इमेजेस दिखाया है और उसमें मैंने PROPELLER SHAFT connection, gear boxes, wheel set ये सबको मार्क किया है। तो इस क्लिप को आप ध्यान से देखिए ताकि आपको उन इमेजेस को समझने में आसानी रहेगी। ये एक बॉगी का सामने से लिया हुआ तस्वीर है जिसपे मैंने पहला WHEELSET को मार्क किया है, एक्सेल के ऊपर माउंट किया हुआ पहला गियर बॉक्स को मार्क किया है और पीछे वाला जो WHEELSET है जो कि रियर साइड WHEELSET है या जो दूसरा वाला WHEELSET है उसको मैंने मार्क किया है।
ये उसी बॉगी का रियर साइड या बैक साइड से लिया हुआ इमेज है। इस पे मैंने पहला गियर बॉक्स और पहला व्हील सेट को मार्क किया है, दूसरा वाला व्हील सेट को मार्क किया है, दूसरा गियर बॉक्स जो कि दूसरे व्हील सेट को घुमाने के लिए है उसको मार्क किया है। गोल सा ये जो दिख रहा है ये कपलिंग फ्लैंज है जो कि सेकंड गियर बॉक्स के साथ में अटैच्ड है और इसी कपलिंग फ्लैंज के साथ में PropellerShaft का कनेक्शन होता है। पीला वाला जो वो कंपोनेंट दिख रहा है वो एक यूनिवर्सल जॉइंट है और वहां पे भी एक कपलिंग है। क्या है कि दूसरा गियर बॉक्स और पहला वाला गियर बॉक्स को मैकेनिकली कनेक्ट करना है और ये कनेक्शन जो है एक छोटे शाफ्ट के थ्रू से किया जाता है और उसी शाफ्ट के हर एक एंड में एक यूनिवर्सल जॉइंट और एक कपलिंग है। तब क्या होगा, जैसे ही PropellerShaft के थ्रू से सेकेंड गियर बॉक्स का गियर्स घूमने लगेगा तो सेकेंड वाला जो व्हील सेट है वो घूमने लगेगा, वो ड्रिवन हो जाएगा। अब वो जो छोटा वाला शाफ्ट है वो उस यूनिवर्सल जॉइंट और कपलिंग के थ्रू से सेकंड वाले गियर बॉक्स के साथ में कनेक्टेड है, तो इससे क्या होगा, वो छोटा वाला शाफ्ट भी घूमने लगेगा और यही छोटा वाला शाफ्ट का जो दूसरा एंड है वो पहले वाले गियर बॉक्स के साथ में कनेक्टेड है through similar universal joint and another similar coupling. तो क्या होगा, पावर और टॉर्क जो है इस छोटे वाले शाफ्ट के थ्रू से होते हुए पहला वाला गियर बॉक्स में पहुंच चला जाएगा, ट्रांसमिट हो जाएगा और पहला गियर बॉक्स का जो गियर्स है वो घूमने लगेगा। जैसे ही पहला गियर बॉक्स का गियर्स घूमने लगेगा then automatically जो है पहला वाला व्हील सेट भी घूमने लगेगा। तो क्या हो रहा है कि दोनों जो व्हील सेट्स है वो दोनों एट ए टाइम टाइम पे ड्रिवन हो जा रहे हैं। ये उसी बॉगी का साइड से लिया हुआ इमेज है और इस पे मैंने सेकंड गियर बॉक्स को मार्क किया है जो कि इस व्यू के हिसाब से डायना साइड में है। पहला गियर बॉक्स को मैंने यहाँ पे मार्क नहीं किया है क्योंकि वो इस इमेज में नहीं है, बट इस व्यू के हिसाब से वो बाएं साइड में है। यूनिवर्सल जॉइंट विथ कपलिंग जो है यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं। इसी यूनिवर्सल जॉइंट के बाएं साइड में वो छोटा शाफ्ट है और उसी छोटे शाफ्ट के अदर एंड में जो है बिल्कुल एक सिमिलर यूनिवर्सल जॉइंट और एक कपलिंग है जो कि आप नेक्स्ट जो इमेज होगा उसमें आप देख सकेंगे। दोस्तों इससे पहला वाला जो इमेज था ये इमेज बिल्कुल उसी साइड से लिया हुआ है, बस फर्क सिर्फ इतना है कि इससे पहले वाली इमेज पे मैंने सेकंड व्हील सेट के ऊपर में फोकस किया था और इस इमेज में मेरा फोकस जो है वो पहले व्हील सेट के ऊपर में है, ताकि आपको कंटिन्यूटी का पता चले। इसलिए मैंने यहाँ पे पहला गियर बॉक्स को मार्क किया है जो कि इस व्यू में लेफ्ट साइड में है। दूसरा गियर बॉक्स इस इमेज में विजिबल नहीं है, बट इस व्यू के हिसाब से वो दाहिने साइड में है। और जैसा कि मैंने आपको पिछले वाली इमेज में बताया कि उस छोटे से शाफ्ट के अदर एंड में एक और यूनिवर्सल जॉइंट और कपलिंग है, तो यहाँ पे आप जो है बहुत ज्यादा विजिबल नहीं है, बट आप देख सकते हैं कि पीले रंग का जो है वो यूनिवर्सल जॉइंट और कपलिंग नजर आ रहा है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि कैसे दूसरा वाला गियर बॉक्स और पहला वाला गियर बॉक्स मैकेनिकली कनेक्टेड है और इसी वजह से जो है पावर और torque through propeller shaft, then it comes to second gear box and from second gear box जो है ये पावर और टॉर्क पहला गियर बॉक्स में ट्रांसमिट होता है, जिसके चलते जो है दोनों wheelsets हर एक बॉगी में ड्रिवन हो जाते हैं। ये उसी LOCOMOTIVE का जो दूसरा वाला बॉगी है उसी बॉगी का रियर साइड या बैक साइड से लिया हुआ इमेज है और यहाँ पे जो है जो गियर बॉक्स है दूसरा व्हील सेट का उसको आप क्लियर यहाँ पे देख सकते हैं। और ये है दोस्तों वो DieselHydraulicLocoMotive। ध्यान दीजिएगा कि जो बॉगीज यहाँ पे नजर आ रहे हैं ये डमी बॉगीज है और इस LOCOMOTIVE को डमी बॉगीज के ऊपर में इसलिए रखा गया है क्योंकि इसका जो खुद का बॉगी है या बॉगीज है वो इस वक्त सर्विसिंग में थे, इसलिए जो है LOCOMOTIVE को रेस्ट करने के लिए डमी बॉगीज के ऊपर में रखा गया है। ये इमेज LOCOMOTIVE के नीचे साइड से लिया हुआ है और यहाँ पे जो है आप एक propeller shaft with universal joint and coupling flange देख सकते हैं। ये वही कपलिंग फ्लैंज है जो कि सेकेंड गियर बॉक्स के जो कपलिंग फ्लैंज है उसके साथ में कनेक्ट होता है। बिल्कुल इसी तरह का एक और PropellerShaft assembly LOCOMOTIVE के दूसरे साइड में है, मतलब दो बॉगीज के लिए दो PropellerShafts है। That's all friends, many thanks for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे अगर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मेरा एक दूसरा चैनल है Avijit's Lively Life and Engineering, उसको भी आप देखिए, अगर पसंद आता है तो उसमें भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Once again thank you very much.